प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 13 अगस्त यानी बीते शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए व्हीकल Scrappage Policy को लॉन्च किया है। अब आप समझिए कि आखिर होता क्या है ये और इसकी जरूरत क्यों है। स्क्रैप करने से, वाहनों को स्क्रैप करने से Truck मालिकों को क्या फायदा होगा, इन तमाम बातों को हम जानेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए। सबसे पहले जानते हैं Scrappage Policy को। Scrappage Policy के तहत 15 साल से ज्यादा की गवर्नमेंट और कॉमर्शियल गाड़ियों को स्क्रैप करने की योजना है। 20 साल से ज्यादा पुरानी प्राइवेट गाड़ियां भी स्क्रैप की जाएंगी। पुरानी गाड़ियों को री रजिस्ट्रेशन से पहले फिटनेस टेस्ट पास करना होगा और ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर पर पुरानी गाड़ियों की जांच होगी। अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुसार गाड़ियों की फिटनेस जांच की जाएगी। Emission test, braking system, safety components की जांच की जाएगी और फिटनेस टेस्ट में फेल होने वाली गाड़ियों को स्क्रैप कर दिया जाएगा। अब सोचिए कि Scrappage Policy की जरूरत क्यों पड़ी। भारत में कुल इक्यावन लाख हल्के मोटर वाहन हैं जो 20 साल से ज्यादा पुराने हैं और 34 लाख ऐसे हैं जो 15 साल से ज्यादा पुराने हैं। लगभग 17 लाख मीडियम और हैवी कमर्शियल व्हीकल हैं, जैसे Truck या फिर मीडियम मालवाहक वाहन, जो 15 साल से ज्यादा पुराने हैं और जरूरी फिटनेस सर्टिफिकेट के बिना ही चल रहे हैं। स्क्रैप पॉलिसी इसलिए भी जरूरी है क्योंकि पुराने वाहन फिट वाहनों की तुलना में 10 से 12 गुना ज्यादा प्रदूषण फैलाते हैं और सड़क सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा है। स्क्रैप करने से Truck मालिकों या फिर अन्य वाहन मालिकों को क्या फायदा मिलेगा? सबसे पहला लाभ यह होगा कि पुरानी गाड़ी को स्क्रैप करने पर एक सर्टिफिकेट मिलेगा। ये सर्टिफिकेट जिसके पास होगा उसे नई गाड़ी की खरीद पर रजिस्ट्रेशन के लिए कोई पैसा नहीं देना होगा। इसके साथ ही उसे रोड टैक्स में भी कुछ छूट दी जाएगी। दूसरा लाभ, पुरानी गाड़ी की maintenance cost, repair cost, fuel efficiency, fuel efficiency इसमें भी बचत होगी। तीसरा लाभ सीधा जीवन से जुड़ा है। पुरानी गाड़ियों, पुरानी टेक्नोलॉजी के कारण रोड एक्सीडेंट का खतरा बहुत अधिक रहता है, जिससे मुक्ति मिलेगी। और चौथा, इससे हमारे स्वास्थ्य प्रदूषण के कारण जो असर पड़ता है उससे कमी आएगी। ऐसे ही अन्य वीडियो के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।